CM YOGI के सत्ता में आने के बाद से ही UP एक अपराध मुक्त राज्य के रूप में सामने आया है। वो राज्य जो एक वक्त पर अपने अपराध के लिए जाना जाता था, वो आज एक अपराध मुक्त राज्य के रूप में जाना जाता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज की हमारी इस स्पेशल स्टोरी में आपको एक ऐसी खबर के बारे में बताएंगे जिसे सुन आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। आज आपको बताएंगे कि कैसे Badaun में साजिद ने दो हिन्दू बच्चों को मार डाला, कैसे कमरे में बंद कर उस तरह से बारी बारी काटा और कैसे पुलिस मुठभेड़ में पुलिस ने साजिद को मार गिराया। आज आपको इसी मामले के बारे में बताएंगे, साथ ही बताएंगे ऐसे ही कुछ और मामलों के बारे में। तो बिना देरी किए चलिए शुरुआत करते हैं।
हिन्दू बच्चों को मार डाला, उस तरह से बारी बारी काटा, पुलिस ने मुठभेड़ में किया ढेर।
दरअसल उत्तर प्रदेश के Badaun जिले में सांप्रदायिक तनाव की खबर है। यहां दो नाबालिग हिन्दू बच्चों का गला काट कर उनका कत्ल किए जाने की खबर है। तीसरे बच्चे की भी गर्दन पर वार किया गया है, हालांकि उसका इलाज अभी अस्पताल में चल रहा है। police station पर मृतकों के परिजनों सहित हिन्दू संगठन के सदस्यों का जमावड़ा लगा हुआ है। Jai Shri Ram के नारे भी गूंज रहे हैं। दोनों बच्चों की हत्या करने वाले आरोपित का नाम साजिद है। पुलिस ने भाग रहे साजिद को मुठभेड़ में मार गिराया है। मौके पर भारी संख्या में पुलिस और पैरामिलिट्री के जवान तैनात कर दिए गए हैं। आपको बता दें कि घटना मंगलवार यानी कि 19 मार्च 2024 की है। ये घटना Badaun के सिविल लाइन की बताई जा रही है। यह बाबा कॉलोनी के एक मकान में विनोद का परिवार तीसरी मंजिल पे रहता है। विनोद की पत्नी ब्यूटी पार्लर में काम करती है। विनोद गाजीपुर में पानी की टंकी की ठेकेदारी करते हैं। घटना के समय पति घर से बाहर थे। उनके तीन बच्चे घर पर ही मौजूद थे। मंगलवार की शाम 6 बजे उनके घर में साजिद पहुंचा। वो बच्चों को चीज दिलाने के बहाने से घर के अंदर ले गया। कमरे में बंद करके उसने सभी बच्चों की बारी-बारी से गर्दनें काटी। गर्दन काटने के लिए उस तरह का प्रयोग किया गया। मृतक बच्चों के नाम 14 वर्षीय आयुष और 6 वर्षीय हनी बताए जा रहे हैं। साजिद ने तीसरे बच्चे की भी गर्दन काटने का प्रयास किया, हालांकि वो खुद को जैसे तैसे छुड़वा कर भाग निकला। घायल बच्चे का इलाज अस्पताल में चल रहा है।
बच्चों की चीख पुकार सुनकर आसपास के लोग मौके पर जमा होने लगे। लोगों का जमावड़ा देखकर साजिद मौके से भाग निकला। पीड़ित परिजनों का आरोप है कि कत्ल के बाद साजिद बच्चों का खून पी रहा था। आईजी रेंज का कहना है कि खून आदि पीने के आरोप की जांच करवाई जा रही है। वहीं फरार आरोपित की पुलिस ने तलाश शुरू की है। तो आखिरकार साजिद पुलिस के हत्थे चढ़ गया। हालांकि पुलिस जब उसे अपने साथ ले जा रही थी, तभी साजिद ने पुलिस पर हमला करते हुए भागने का प्रयास किया। पुलिस ने साजिद को आमने सामने की मुठभेड़ में मार गिराया है। घटना से नाराज लोगों ने शहर के एक सलून में भी तोड़फोड़ की। ये सलून साजिद और उसके भाई जावेद का बताया जा रहा है। हालात संभालने के लिए पैरामिलिट्री फोर्स को तैनात किया गया है। जब शवों को पुलिस कब्जे में लेकर जा रही थी, तब बच्चों की मां सड़क पर गिरकर बेहोश हो गई। कुछ ही देर में पुलिस चौकी पर हिंदू संगठनों का जमावड़ा लगना शुरू हो गया। पुलिस चौकी पर Jai Shri Ram के नारे लगने शुरू हो गए। लोगों ने पुलिस द्वारा पीड़ित परिवार पर भी सख्ती करने का आरोप लगाया है। पुलिस चौकी पर Jai Shri Ram के नारे लगने शुरू हो गए। लोगों ने पुलिस द्वारा पीड़ित परिवार पर ही सख्ती करने का आरोप लगाया है। हालांकि पुलिस नाराज लोगों को समझाने में जुटी हुई है। बता दें कि YOGI पुलिस ऐसे मामलों पर तगड़ा ACTION लेती है और अपराधियों का इलाज तो एनकाउंटर से ही करती है, ताकि कोई भी अपराधी दोबारा ऐसा करने से पहले सौ बार सोचे। वहीं ऐसे ही कई मामले हैं जिसमें पुलिस ने तगड़ा ACTION लेने के साथ ही कई खतरनाक अपराधियों को मुठभेड़ में मार गिराया है। चलिए आपको हमारी स्पेशल स्टोरी में उसके बारे भी विस्तार से बताते हैं। गौकशी की खबरें आए दिन सामने आती रहती हैं। वहीं गौकशी के आरोपित और पुलिस टीम के बीच मंगलवार की रात मुठभेड़ हुई। बदमाशों ने अपने को घिरा देखकर पुलिस टीम पर फायर किया। जवाब में पुलिस की ओर से की गई फायरिंग में एक बदमाश ऐश मोहम्मद के बाएं पैर में गोली लगी है। बदमाशों की ओर से चलाई गई गोली से प्रभारी निरीक्षक पथरा भाग्यवती पांडे बाल बाल बच गई। गोली उनके बगल से निकल गई। पुलिस टीम ने बदमाशों के पास से हथियार, कारतूस, चाकू और बाइक बरामद किया है। दूसरा पकड़ा गया बदमाश मोहम्मद फिरोज है। वहीं सीओ डुमरियागंज अखिलेश कुमार वर्मा ने बताया कि 6 मार्च को पथरा थाना क्षेत्र में गौकशी की घटना हुई थी। इस मामले में दोनों बदमाशों का नाम प्रकाश में आया था। इनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीम गठित की गई थी। इनमें थाना पथरा, एसजीओ व सर्विलांस की टीम लगाई गई थी। पुलिस टीम मिठवल के पास बदमाशों को पकड़ने की रणनीति बना ही रही थी। इसी दौरान पथरा की तरफ से एक बाइक आती दिखाई दी। पुलिस टीम ने गाड़ी को रुकने का इशारा किया तो बाइक सवारों ने गाड़ी रोकने के बजाय पुलिस कर्मियों के ऊपर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की।
पुलिस टीम ने खुद का बचाव करते हुए इन्हें आगे बढ़ने के लिए रास्ता दे दिया। बाइक सवार विष्णुपूर्वा की ओर जाने वाली नहर की तरफ भागने लगे। पुलिस टीम ने बाइक सवारों का पीछा किया तो वो कुछ दूर जाकर अनियंत्रित होकर बाइक समेत गिर पड़े। पुलिस ने उन्हें आत्मसमर्पण के लिए कहा तो एक संदिग्ध व्यक्ति ने अपने हाथ में लिए हुए हथियार से पुलिस पर जान मारने की नीयत से फायर कर दिया। गिरफ्तारी टीम में प्रभारी निरीक्षक पथरा भाग्यवती पांडे, एसओजी प्रभारी शेखनाथ यादव, सर्विलांस सेल प्रभारी सुरेंद्र सिंह, उप निरीक्षक राघवेंद्र यादव, सत्यदेव प्रसाद, मुख्य आरक्षी राजीव शुक्ला, दिलीप कुमार सहित अन्य पुलिसकर्मी शामिल हैं। चलिए आपको ऐसे ही एक और मामले के बारे में बताते हैं। आपने उदयपुर के चर्चित कन्हैया लाल हत्याकांड के बारे में सुना होगा। जी हाँ, वही हत्याकांड जिसने लोगों को दहशत में डाल दिया था, बल्कि कई सवाल भी खड़े किए थे। चलिए आज आपको इस मामले से भी रूबरू कराते हैं। दरअसल राजस्थान के उदयपुर जिले के धान मंडी थाना क्षेत्र में दर्जी कन्हैया लाल की दिन दहाड़े धारदार हथियार से हत्या कर दी गई थी। सोशल मीडिया पर वायरल हुए इस घटना के वीडियो ने पूरे देश का ध्यान अपनी ओर खींच लिया था। पुलिस ने बताया कि कन्हैया लाल साहू की धान मंडी क्षेत्र में टेलरिंग की दुकान है। वहां दो व्यक्ति हथियार के साथ आए थे और दो व्यक्तियों में से एक ने धारदार हथियार से टेलर कन्हैया लाल साहू की हत्या कर दी। इस घटना के बाद स्थानीय बाजार बंद हो गया। वहीं इस घटना को लेकर लोगों के मन में तरह-तरह के सवाल उठे थे। उदयपुर हत्याकांड की पूरी कहानी क्या है? दरअसल भीमा कस्बे के रहने वाले 40 वर्षीय कन्हैया लाल पेशे से दर्जी थे। वो उदयपुर में दुकान चलाते थे। मंगलवार को कन्हैया लाल जब अपनी दुकान में थे तभी दोपहर करीब ढाई बजे दो लोग वहां पहुंचे और उनसे कपड़े सिलवाने के लिए माप लेने को कहा। कन्हैया लाल एक शख्स की माप लेने लगे, तभी उस शख्स ने कन्हैया लाल को दोनों हाथों दबोच लिया। जब तक कन्हैया लाल कुछ समझ पाता तब तक बदमाशों ने उन पर कई बार खंजर से हमला कर दिया, जिससे उनकी तत्काल मौत हो गई। दोनों आरोपियों में से एक ने कन्हैया लाल पर खंजर से वार किया, वहीं दूसरा पूरे घटनाक्रम का वीडियो बनाता रहा। कन्हैया लाल की हत्या करने के बाद दोनों आरोपी अपने घर आए और दोबारा से वीडियो बनाकर हत्या की जिम्मेदारी ली। दोनों वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट करने के बाद आरोपी बाइक से राजसमंद की ओर भाग निकले। दर्जी कन्हैया लाल की हत्या के बाद उदयपुर में क्या हुआ? दिन दहाड़े दर्जी की नृशंस हत्या और वारदात का वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट होने के बाद उदयपुर के व्यापारियों का गुस्सा फूट पड़ा। दुकानदारों ने बाजार बंद कर आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर प्रदर्शन करने लगे। उसके बाद उदयपुर पुलिस अलर्ट मोड में आई और भीड़ को घटनास्थल से हटाने में जुट गई। हाथीपोल इलाके से भी पुलिस को निशाना बनाकर पथराव की गई।
मृतक के परिजन एसपी और आईजी के निलंबित होने तक दुकान के सामने से शव नहीं हटाने पर अड़े रहे। आनन फानन में उदयपुर के सारे थानों से पुलिस को घटनास्थल पर भेज दिया गया। उदयपुर हत्याकांड का आरोपी कहां है? ADG law and order Hawa Singh Ghumaria ने बताया कि वारदात की थोड़ी देर बाद ही पता लगा कि आरोपी किसी बाइक से किसी इलाके में निकले हैं। इस वजह से एक पुलिस टीम उनका पीछा करती है। आगे राजसमंद एसपी की टीम नाके पर भीम इलाके में दोनों को अरेस्ट कर लेती है। यानी दर्जी कन्हैया लाल की हत्या करने वाले दोनों आरोपी अरेस्ट हो गए। गिरफ्तार किए गए लोगों की पहचान उदयपुर के सूरजपोल इलाके के रफीक मोहम्मद और रियाज के रूप में हुई है। पुलिस हर अपराधी पर तगड़ा एक्शन ले रही है। इस स्पेशल स्टोरी में आज के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh और आप अपनी राय हमें कमेंट कर बताना ना भूलें। नमस्कार।